दा पीक ओफ यही कहां से आ गया? पता नहीं मूर डांस करता हुआ कितना सुद्दे लग रहा है हाँ एमली लेकिन सामने वाली चट पे जो खड़ा है उससे शाद मूर सुंदर नहीं लग रहा हा अंकल अंकल देखो मेरा निशाना ठीक उस मूर पे ही लगेगा हाँ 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 हम भी तो देखें तुम्हारा निशाना कितना अच्छा है तुम्हारा निशाना थो बिल्कुल वेकार है हाँ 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 पल्टी किसी भी बर्ड को बारना अच्छी बात नहीं है और पीकॉक तो हमारी नेशनल बर्ड है इसे मारा तो पुलीस पड़के जेल में डाल देगी अंकल आप तो बड़ी हो आप भी नहीं तो एक बंटी, टलो नीचे, हम इसे मारेंगे नहीं, लेकिन पकड़के अपने फाम हाउस लए जाएंगे, वहाँ इसे पिंजने में बंद कर देंगे पीकॉक ट्रांसलेटर ओन पीकॉक ट्रांसलेटर ओन ये क्या है? अब मोर को अमारी और हमें मोर की बात समझ में आएगी दिखो, वो डरा हुआ लग रहा है हेलो दोस्त, टरू मत, हम तुमें कोई नुकसान नहीं पोचाएंगे ये बताओ, तुम यहां कैसे आए? मेरे पंक में चोट लग गई है इसलिए ठीक से उड़ नहीं पा रहा इसी वज़े से तुम्हारे छट पर उतर ना पड़ा मैं इमली हूँ ये है वीर और ये हमारा दोस्त चिलबल हम तुम्हारा ख्याल रखेंगे तुम चिंता मत करो हम तुम्हारी चोट में दवा लगा के ठीक कर देंगे जब तक तुम ठीक नहीं हो जाते तुम यहीं रहो बहुत-बहुत धन्यवाद इमली बंटी अपने शिकारी अंकल के साथ हमारे मोर को पकड़ने आ रहा है चलो मोर को लेकर अंदर जाते हैं मोर को क्यों अंदर ले जाएं यह हमारी चत है जो आ रहे हैं उनको ही वापस भेज़ दो यह क्या कर रहे हो उनको चोट लग जाएगी अंकल संभल के अंकल